24 जुलाई को सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो वायरल होता है, जिसके बाद Bihar पुलिस के काम करने के तरीकों के ऊपर, Bihar पुलिस के ऊपर और Bihar पुलिस के मंशा के ऊपर सवालिया निशान खड़े हो जाते हैं, जिसमें दारोगा जी किस तरीके से घूस मांगते हुए नजर आते हैं और कैरेक्टर सर्टिफिकेट के बदले वो 2000 रुपए लेते हुए नजर आते हैं, जिसके बाद पुलिस महकमे से लेके पूरे बेगूसराय में हड़कंप मच जाता है। क्या है पूरी जानकारी, क्यों बुरे फंस गए हैं दरोगा जी और अब लंबे जाएंगे, इस पूरी जानकारी से, इस पूरे घटनाक्रम से हम आपको रूबरू कराएंगे। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. Bihar पुलिस के काम को लेके हर बार इसके ऊपर सवालिया निशान खड़े किए जाते हैं और कई बार Bihar पुलिस के कुछ ऐसे करप्ट अफसर जो कि घूस लेते हुए नजर आते हैं और पूरे Bihar पुलिस के ऊपर ही सवालिया निशान खड़ा करवा देते हैं अपने काम की वजह से। और ऐसे ही एक दारोगा जी प्रकाश में आए हैं जो कि बेगूसराय के बलिया जो थाना है उसमें तैनात थे और ये बलिया थाना से दूसरा मामला है। पहले धनंजय पांडे घूस लेते हुए पकड़े जाते हैं और एसपी उनके ऊपर कार्रवाई करते हैं, एसपी उनको तत्काल प्रभाव से हटा देते हैं और महज अभी पांच दिन भी नहीं बीते थे कि दूसरे दारोगा अजय कुमार सिंह जी का नाम सामने आता है, जहां पे एक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में जो शख्स है उसका नाम राम भज्जू बताया जा रहा है और राम भज्जू कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाने के लिए बलिया थाना पहुंचता है, जहां पे वो कहता है कि मेरा अभी अभी जॉब हुआ है, मुझे कैरेक्टर सर्टिफिकेट की आवश्यकता है, जिसमें दारोगा जी कहते हुए नजर आते हैं कि भाई बिना सेवा पानी के यहाँ पे काम नहीं होता। अब सेवा पानी मतलब आप कुछ पैसा दीजिए, पैसा दो हजार रुपए का डिमांड करते हैं और जब दो हजार रुपए राम भज्जू निकाल के देते हैं तो कहते हैं कि नहीं, बाएं हाथ से नहीं दाहिने हाथ से दीजिए क्योंकि थोड़ा शुभ होगा, इस वजह से आप दाहिने हाथ से मुझे पैसा दीजिए। लेकिन ऐसा होता नहीं है, उनके साथ होता है भारी अशुभ, क्योंकि ये बात एसपी के प्रकाश में आ जाती है और एसपी मनीष जो है उनको तत्काल प्रभाव से हटा देते हैं। उसके बाद उनके ऊपर विभागीय कार्रवाई भी शुरू हो जाती है। लेकिन इस घटना के बाद बेगूसराय के साथ-साथ पूरे बिहार में इस घटना ने एक तरीके से अलग ही माहौल बना दिया है। एक बार फिर से पुलिस के मंशा के ऊपर सवालिया निशान खड़े होने शुरू हो गए हैं और लोग ये कह रहे हैं कि क्या Bihar पुलिस इसी तरीके से काम करती है, क्योंकि ये मामला मतलब महज पांच दिन में दूसरा है। इससे पहले वहां पे जो धनंजय पांडे दारोगा होते हैं वो घूस लेते हुए पकड़े जाते हैं, एसपी उनके ऊपर भी कार्रवाई करते हैं और उसके बाद ये दूसरा मामला जो है वो सामने आया है, जहां पे अजय कुमार सिंह जो कि वहां पे दारोगा होते हैं, कैरेक्टर सर्टिफिकेट के बदले में राम भज्जू से दो हजार रुपए के डिमांड करते हुए नजर आते हैं और कहते हैं कि बिना सेवा पानी का कुछ काम नहीं होता है। अगर आपको अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाना है तो उसके लिए भी आपको दो हजार रुपए जो है वो देने पड़ेंगे। और वो राम भज्जू जो होते हैं वो कहते हैं हाँ, क्यों नहीं, अभी अभी मेरा जॉब हुआ है, मुझे कैरेक्टर सर्टिफिकेट की आवश्यकता है, तो बिल्कुल आप ये दो हजार रुपए ले लीजिए। जिसमें दारोगा जी कहते हुए नजर आते हैं कि आप मुझे मत दीजिए, रेक पे चुपचाप ले जाके रख दीजिए। और ये वीडियो जब वायरल होता है तो सब लोग कहीं ना कहीं सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि घूस लेने का भी तरीका बड़ा अलग और कैजुअल है, जहां पे बाएं हाथ से नहीं दाहिने हाथ से घूस लेना है, लेकिन लेना घूस ही है, काम घृणित ही करना है और आपको दिखा देना है इस तरीके से कि भाई भले हम घूस ही लेंगे लेकिन अपने अंदाज अपने तरीके से लेंगे। फिलहाल दारोगा जी बहुत बुरा फंसे हुए हैं, एसपी ने इनके ऊपर तुरंत कार्रवाई कर दी है, इनको बर्खास्त कर दिया है, विभागीय कार्रवाई शुरू हो गई है और अब दारोगा जी के साथ कुछ भी शुभ होता हुआ नजर नहीं आ रहा। बाकी इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके आप क्या सोचते हैं, biahr police को लेके आपकी क्या राय है, आप कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।